Types of folds and faults. वलन व भ्रंश। वलन का स्वभाव कई बातों पर आधारित होता है। यदि चट्टान अधिक लचीली तथा कोमल होती है तो वलन अधिक होता है, किंतु यदि चट्टान कठोर होती है तो वलन साधारण प्रकार का होता है। इसी तरह संपीड़न की भिन्नता के कारण भी वलन में पर्याप्त अंतर आता है। सामान्य वलन की दोनों भुजाओं के झुकाव बराबर होते हैं, किंतु वलन की दो भुजाओं के झुकाव अलग अलग होते हैं। इस आधार पर वलन में पर्याप्त विभेद होता है। पहला, सममित वलन। साधारण प्रकार के वलन को सममित वलन कहते हैं। इसमें वलन की दोनों भुजाओं का झुकाव बराबर होता है और यह खुला हुआ वलन होता है। असममित वलन। इस तरह के वलन की दोनों भुजाओं के असमान होती है। एक भुजा साधारण झुकाव वाली होती है जिसका ढाल क्रमशः होता है, जबकि दूसरी भुजा छोटी होती है और इसका झुकाव अधिक होता है। इस तरह दोनों भुजाओं के झुकाव तथा लंबाई में असमानता होती है। तीसरा, एक दिगनत वलन। जब किसी वलन की एक भुजा का झुकाव साधारण तथा ढाल क्रमशः होता है और दूसरी भुजा का झुकाव समकोण बनाते हुए होता है तथा ढाल एकदम खड़ा होता है तो उसे एकनती या एक दिगनत वलन कहते हैं। इसके निर्माण में लंबवत संचलन का हाथ होता है। अधिक संपीड़न होने पर इस वलन की भुजा के टूट जाने की संभावना रहती है। इसके टूटने पर भ्रंश का निर्माण होता है। चौथा, समनत वलन। दोनों दिशाओं से क्षैतिज संचलन के कारण समान संपीड़न के कारण वलन की दोनों भुजाएँ समान रूप में झुकी होती है तथा एक दूसरे के इतने समीप आती है कि दोनों भुजाएँ समानांतर हो जाती है। इस तरह के समानांतर भुजा वाले वलन को समनत वलन कहते हैं।
पांचवा, परिवलित वलन। जब क्षैतिज संचलन अत्यधिक तीव्र होता है तो अत्यधिक संपीड़न के कारण इतना अधिक वलन हो जाता है कि वलन की दोनों भुजाएँ परस्पर समानांतर होती हुई क्षैतिज दिशा में हो जाती है। छठा, प्रतिवलन। अत्यधिक संपीड़न के कारण जब वलन की एक भुजा दूसरे पर उलट जाती है तो उसे प्रतिवलन कहते हैं। इस प्रकार के वलन की भुजाएँ क्षैतिज अवस्था में नहीं होती है। सातवां, अवनमन वलन। जब किसी वलन की अक्ष क्षैतिज तल के समानांतर न होकर उसके साथ कोण बनाती है तो उसे अवनमन वलन कहते हैं। आठवां, पंखा वलन। जब एक वृहत वलन की वृहत अपनति तथा अभिनति में कई छोटी छोटी अपनतियाँ अपनतियाँ तथा अभिनति में कई छोटी छोटी वृहत अपनतियाँ मिलती है तो उसे पंखा वलन कहते हैं। इनकी आकृति पंखे से मिलती जुलती है। नौवां, खुला वलन। जब किसी वलन की दो भुजाओं के बीच का कोण 90 डिग्री से अधिक किंतु 180 डिग्री से कम होता है, अर्थात जब भुजाओं के बीच का कोण अधिक कोण होता है तो उस वलन को खुला वलन कहते हैं। इसका निर्माण सामान्य संपीड़न के कारण लहरनुमा वलन पड़ने से होता है। दसवां, बंद वलन। जब किसी वलन की दो भुजाओं के बीच का कोण न्यून कोण होता है तो उस वलन को बंद वलन कहते हैं। इसका निर्माण अत्यधिक संपीड़न के कारण होता है। ग्रीवाखंड या नापे। ग्रीवाखंड या नापे तीव्र क्षैतिज संचलन तथा संपीड़न का परिचायक होता है। परिवहलन मोड़ों में दोनों भुजाएँ समानांतर तथा क्षैतिज होती है। जब संपीड़न अधिक होने लगता है तो परिवलन मोड़ का एक खंड खिसक कर दूसरे खंड पर चढ़ जाता है, इस क्रिया को उत्क्रम कहते हैं। जिस तल के सहारे उत्क्रम होता है उसे उत्क्रम तल कहते हैं। उत्क्रम के कारण ऊपर उठे हुए भाग को बाह्य उत्क्रम वलन कहते हैं। जब संपीड़न अधिक तीव्र हो जाता है तो वलन की भुजा इतनी अधिक मुड़ जाती है कि वह वलन के अक्ष पर टूट जाती है तथा निचली परतें ऊपर की ओर आ जाती है। इस तरह वलन की संरचना उल्टी हो जाती है। क्षितिज संचलन तथा संपीड़न के जारी रहने पर वलन की टूटी हुई भुजा अपने स्थान से कई किलोमीटर दूर जाकर अन्य प्रकार की चट्टान पर चढ़ जाती है। इस तरह की संरचना में साम्य नहीं होता है। जब एक वलन की भुजा उपर्युक्त दशाओं में टूटकर दूसरे स्थान पर चली जाती है तो उसे ग्रीवाखंड कहते हैं। भूपटल विभंग क्रस्टल फ्रैक्चर। भूपटल में पृथ्वी के अंतर्जात बल द्वारा एक तल एक तल के सहारे चट्टानों के स्थानांतरण को भूतल विभंग कहते हैं। भूपटल विभंग अंतर्जात बल द्वारा उत्पन्न क्षितिज संचलन के कारण तनाव तथा संपीड़न के कारण होता है। जब तनाव की शक्ति सामान्य होती है तो भूपटल में केवल चटकनें ही पड़ती है, किंतु यदि यह शक्ति कुछ प्रबल होती है तो चट्टानों के स्तरों में स्थानांतरण होने लगता है, इसे विभंग कहते हैं। इसमें चट्टानों का स्थानांतरण सामान्य ही होता है। यदि तनाव मूलक संचलन अधिक तीव्र है तो विभंग तल के सहारे चट्टानों का स्थानांतरण बड़े पैमाने पर होता है, इसे भ्रंश या फॉल्ट कहा जाता है। भ्रंश या फॉल्ट तनाव मूलक संचलन की तीव्रता के कारण जब भूपटल में एक तल के सहारे चट्टानों का स्थानांतरण हो जाता है तो उत्पन्न संरचना को भ्रंश कहते हैं।
जिस तल के सहारे भूपटल की चट्टानों में खंडों का स्थानांतरण होता है, उसे विभंग तल या भ्रंश तल कहते हैं। वास्तव में विभंग तल के सहारे ही गति होती है, जिससे भ्रंश का निर्माण होता है। भ्रंश तल जिसके सहारे गति का संचलन होता है, लंबवत हो सकता है, झुका अथवा क्षैतिज हो सकता है, वक्राकार या किसी भी रूप में हो सकता है। भ्रंश के विभिन्न प्रकार। विभंग तल या भ्रंश तल। विभंग तल वह सतह होती है जिसके सहारे संचलन होने से चट्टानों का स्थानांतरण होता है। यह लंबवत, क्षैतिज, झुका हुआ, वक्राकार या किसी भी प्रकार का हो सकता है। दूसरा, भ्रंश नति। भ्रंश तथा क्षैतिज तल के बीच के कोण को विभंग तल की नति कहते हैं। तीसरा, उत्क्षेपित खंड। इस ऊर्ध्वपात पार्श्व भी कहते हैं। भ्रंश तल के दूसरी ओर के खंड की अपेक्षा ऊंचे भाग को उत्क्षेपित खंड कहा जाता है। चौथा, अधक्षेपित खंड। इसे अवपात पार्श्व भी कहते हैं। ऊपर उठे खंड की अपेक्षा निचले खंड को अधक्षेपित खंड कहते हैं। शीर्ष भित्ति। भ्रंश की ऊपरी दीवार को शीर्ष भित्ति या ऊपरी भित्ति कहते हैं। पाद भित्ति। भ्रंश की निचली दीवार को पाद भित्ति कहते हैं। भ्रंश कगार। भ्रंश के कारण स्थलीय सतह पर निर्मित खड़े ढाल वाले किनारे को भ्रंश कगार कहते हैं। अधिक खड़े ढाल के कारण कगार कभी-कभी क्लिफ के समान होते हैं। भ्रंश के प्रकार। पहला, सामान्य भ्रंश। चट्टानों में दरार पड़ जाने के कारण उसके दोनों खंड जब विपरीत दिशाओं में सरक जाते हैं तो उसे सामान्य भ्रंश कहते हैं। सामान्य भ्रंश में शीर्ष भित्ति या निलंबी भित्ति अधक्षेपित खंड की ओर होती है, अर्थात यह भ्रंश तल में नीचे की ओर सरक जाती है। भ्रंश तल प्राय लंबवत या खड़े ढाल वाले होते हैं। सामान्य भ्रंश द्वारा निर्मित खड़े ढाल वाले कगार को प्रायः भ्रंश कगार कहा जाता है, जिसकी ऊंचाई कुछ मीटर से लेकर हजार मीटर तक होती है।
व्युत्क्रम भ्रंश। जब चट्टानों में दरार पड़ने के दरार पड़ने के चट्टान के दोनों खंड आमने सामने खिसकते हैं तो निर्मित भ्रंश को व्युत्क्रम भ्रंश कहते हैं। इस तरह के भ्रंश में चट्टान का खंड दूसरे पर चढ़ जाता है। इस क्रिया को उत्क्रम कहा जाता है। इस आधार पर व्युत्क्रम भ्रंश को उत्क्रम भ्रंश या क्षेपित भ्रंश भी कहा जाता है। इस तरह के भ्रंश में शीर्ष भित्ति या निलंबी दीवार भ्रंश तल के ऊपर की ओर सरक जाती है, अर्थात शीर्ष भित्ति ऊपरी खंड के साथ ऊपर की ओर होती है और भ्रंश तल का ढाल सामान्य होता है। दूसरा, पार्श्वीय या नतिलंबी सर्पण भ्रंश। क्षितिज दिशा में संचलन होने से जब भ्रंश तल के सहारे क्षितिज गति होती है तो उसे पार्श्वीय भ्रंश या नतिलंबी भ्रंश कहते हैं। इस तरह के भ्रंश में कगारों की रचना या तो हो ही नहीं पाती, यदि होती भी है तो वह बहुत कम ऊंची होती है। जब शैलखंड का संचलन भ्रंश तल की बाईं ओर होता है तो उसे वाम पार्श्ववर्ती या सिनिस्ट्रल भ्रंश कहते हैं तथा शैलखंड का जब स्थानांतरण भ्रंश तल के दाईं ओर होता है तो उसे दक्षिण पार्श्ववर्ती भ्रंश या डेक्स्ट्रल भ्रंश कहते हैं। चौथा, सोपानी भ्रंश। जब किसी भूभाग में कई भ्रंशन का इस तरह निर्माण होता है कि सभी भ्रंश तल के ढाल एक ही दिशा में हो तो उसे सोपानी या सीढ़ीदार भ्रंश कहते हैं। इस तरह के भ्रंश के निर्माण के लिए अधक्षेपित खंड का अधोगमन एक ही दिशा में होता है। भ्रंशन द्वारा स्थलाकृति का विकास। भ्रंशन की क्रिया द्वारा स्थलखंड का कुछ भाग ऊपर उठ जाता है तथा कुछ भाग नीचे धंस जाता है। इस कारण कई तरह के स्थल रूपों का निर्माण होता है।
भ्रंशन द्वारा निर्मित स्थल रूपों में होर्स्ट, ग्राबेन तथा रिफ्ट घाटी महत्वपूर्ण है। रिफ्ट घाटी भ्रंशन की क्रिया द्वारा उत्पन्न रिफ्ट घाटी या दरार घाटी एक महत्वपूर्ण स्थलाकृति है, जो किसी स्थान पर जब दो सामान्य भ्रंश कई किलोमीटर लंबाई में इस तरह पड़ते हैं कि उनके बीच का भाग धंस जाता है और एक बेसिन या घाटी का निर्माण होता है तो उसे रिफ्ट घाटी या ग्राबेन कहते हैं। उक्त सभी संचलन पृथ्वी के अंतर्जात बलों द्वारा उत्पन्न होते हैं, जिसमें वलन व भ्रंश महत्वपूर्ण संचलन है।